तो दोस्तों आज के दिन की अगर मार्केट की बात करें, देखिए मार्केट में शानदार तेजी है, अराउंड 230 पॉइंट्स की तेजी है, ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट के आसपास आप मान सकते हैं कि निफ्टी फिफ्टी में हमको शानदार तेजी देखने को मिल रही है। और ये तेजी जो है काफ़ी पॉजिटिव है। अब वो पॉजिटिव क्यों है उसके पीछे रीज़न मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए टेक्निकल चार्ट पे अगर हम चलें, निफ्टी फिफ्टी का अगर हम इंडेक्स की बात करें तो आप देखिए दोस्तों एक बहुत अच्छी चीज़ यहाँ पर हुई है आज के दिन कि यहाँ पर 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पर निफ्टी चल रहा है। निफ्टी फिफ्टी जो है यहाँ पर 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि बहुत पॉजिटिव। अगर यहाँ पर 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग होती है तो यहाँ पर आप मान सकते हैं कि बाइंग हमको आती हुई देखने को मिल सकती है। एक ट्रेंड रिवर्सल के संकेत होते हैं 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग। तो लेट्स सी यहाँ पर किस प्रकार की क्लोजिंग हमको देखने को मिलती है। और एक अच्छी बात यहाँ पर यह भी थी कि एफ I I पिछले दो दिनों से अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर नेट पॉजिटिव ही हमको देखने को मिल रहे हैं, या कि यानी कि नेट बायर्स ही हमको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो ये भी एक अच्छी चीज़ देखने को मिल रही है। और निचले स्तरों से निफ्टी ऑलमोस्ट काफ़ी अच्छा यहाँ पर जो है रिवर्स हो चुका है, रिकवर हो चुका है। अगर मैं देखूँ यहाँ पर बॉटम से, तो बॉटम से निफ्टी देखिए टेन परसेंट तक हमको यहाँ पर, अ, जो है करेक्शन दिखा चुका है। लेकिन अभी भी यहाँ पर हमको थोड़ा वेट एंड वॉच करना पड़ेगा, क्योंकि एफ ओ एम सी की जो मीटिंग है वो होने वाली है यहाँ पर ट्वेंटी सेवन्थ या ट्वेंटी एट्थ जुलाई के आसपास हमको होती हुई देखने को मिलेगी। और यहाँ पर एक्सपेक्टेड है कि यहाँ पर एक परसेंट तक रेट हाइक की जा सकती है। हो सकता है मार्केट इसको प्राइस इन कर रहा हो, लेकिन अभी भी मेरे ख्याल से यहाँ पर हमको अग्रेसिव नहीं होना है। अब यहाँ पर देखिए ये तो हो गई दोस्तों मार्केट की बात। बात हम इस वीडियो में करने वाले हैं कि वो मोनोपोलीज कंपनीज हैं जो अभी भी हमको 45% तक करेक्शन पे देखने को मिल रही है, तो वहाँ पर बाइंग की जा सकती है। हालांकि ये जो स्टॉक्स हैं 50-55% तक भी करेक्ट हुए थे, लेकिन मार्केट जब रिकवर होगा, जब सारी स्थिति सुधरती हुई नजर आएंगी, तो ये स्टॉक आपको बहुत तेज़ी से भागते हुए देखने को मिलेंगे। तो आपको यहाँ पर बाइंग करने की सोचनी चाहिए। और ये मोनोपोली कंपनी है तो इसका मतलब फंडामेंटली बहुत ज़बरदस्त कंपनीज हैं, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है और यहाँ पर जो है बैलेंस शीट मजबूत नजर आती है, कंपनी के प्रोडक्ट portfolio काफ़ी अच्छे हैं। तो ये कौन सी कंपनीज है, चलिए एक एक करके हम जानते हैं। टेक्निकल चार्ट पे देखेंगे तो पहली कंपनी उसमें यहाँ पर इन्फो एज यानी कि नौकरी डॉट कॉम, और इसके बारे में हमने लगातार बार बार चर्चा करी है कि नौकरी डॉट कॉम ऑलमोस्ट 95% इसका जो है जॉब साइट्स का जो है मार्केट इसने कैप्चर किया हुआ है। अगर आप जॉब सर्च कर रहे हैं, लिस्टिंग अगर आप चेक करना चाहते हैं तो आप नौकरी डॉट कॉम की वेबसाइट पे ही जाएंगे तो ऑलमोस्ट 95% का मार्केट शेयर इसके पास है। तो यहाँ पर अभी देखिए ये स्टॉक जो है करीब करीब 55% तक करेक्ट हुआ था, लेकिन अभी भी 45% के आसपास हमको करेक्शन पे देखने को मिल रहा है। तो अगर आपका नज़रिया लंबा है, आपको इसके बिजनेस मॉडल पे भरोसा है। नौकरी डॉट कॉम की बात तो हम यहाँ पर करते ही हैं, लेकिन साथ ही साथ जो इनका मैनेजमेंट है वो काफ़ी केपेबल है, जो इनिशियल लेवल पे स्टार्टअप्स पे निवेश करता है और उनको एक यूनिकॉर्न कंपनी बनाता है। तो अभी भी मेरे को लगता है ये स्टॉक जो है लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी बैट है। निफ्टी फिफ्टी का पार्ट कहीं ना कहीं ये फ्यूचर में बनता हुआ नज़र आ सकता है, तो इसको आप बाय करके चल सकते हैं। हालांकि अभी भी 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग नहीं है, तो आपको लमसम यहाँ पर बिल्कुल भी अभी भी नहीं करना है। हमेशा आपको SIP मेथड ही यहाँ पर फॉलो करना है, क्योंकि ना ही हमको बॉटम पता है दोस्तों, ना ही टॉप पता है। हम क्या कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म का होराइजन रख के धीरे धीरे SIP कर सकते हैं अच्छे हमारे कन्विक्शन वाले स्टॉक्स में। तो ये हो गया पहला मोनोपोली स्टॉक इन्फो एज। दूसरा है यहाँ पर बजाज फाइनेंस। जी हाँ, तो बजाज फाइनेंस की करेक्शन भी देखिए ऑलमोस्ट 35% के आसपास हमको होती हुई देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो स्टॉक 23-24% के आसपास करेक्शन पे देखने को मिल रहा है और काफ़ी अच्छी करेक्शन हो चुकी थी इसमें। और जब मैं मोनोपोली की बात करता हूँ तो अराउंड 80% का मार्केट शेयर है इसका कंज्यूमर लोन्स में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप देखें तो जो कंज्यूमर ड्यूरेबल्स हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स हैं, एनबीएफसी मार्केट लीडर है कंपनी और कंज्यूमर ड्यूरेबल्स में 80 टू 85% का मार्केट शेयर है। तो एनबी जो बजाज फाइनेंस है दोस्तों, यहाँ पर गजब का इसका मैनेजमेंट है। इसके पास देखिए यहाँ पर प्रॉफिट जो इसका इसका बैलेंस शीट है वो बहुत मजबूत है। साथ ही साथ यहाँ पर मोनोपोली है कंज्यूमर लोन्स में। तो इस स्टॉक को भी आप हर डिप में बाय कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। और जो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस के आसपास ये स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है, तो हो सकता है ऐसे रेजिस्टेंस ले ले, लेकिन जैसे हमने बात करी है नीचे भी आता है तब भी यहाँ पर अपॉर्चुनिटी रहेगी। नेक्स्ट कंपनी है दोस्तों यहाँ पर जुबिलेंट फूड वर्क्स। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर पिज्जा सेगमेंट में 70% का मार्केट शेयर है, तो यहाँ पर ये मोनोपोली है। और अगर आप देखें तो ये स्टॉक भी 50% तक करेक्ट हुआ था, अभी निचले स्तरों से काफ़ी अच्छी रिकवरी हो चुकी है, 37% अभी भी करेक्शन पे देखने को मिल रहा है और काइंड ऑफ एक inverse head and shoulder pattern यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर रेजिस्टेंस है अच्छा खासा नेक लाइन का, तो इसको क्रॉस करेगा तो हो सकता है यहाँ पर अच्छी खासी तेजी आए। तो आप इसको भी धीरे धीरे SIP मोड में लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर सकते हैं। यहाँ पर कंपनी अच्छी है, फंडामेंटल्स अच्छे हैं, मोनोपोली है पिज्जा सेगमेंट में। और क्यूएसआर सेगमेंट की बात करें तो ये सेक्टर ही काफ़ी एक्सपोनेंशियली हमको फ्यूचर में ग्रो होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो ये हो गए दोस्तों तीन स्टॉक्स। अब यहाँ पर है चौथा स्टॉक, वो है monopoly Balkrishna industries. Tyre sector की जब मैं बात करूं तो मोनोपोली यहाँ पर क्यों है, क्योंकि देखिए यहाँ पर अगर मैं ऑफ हाईवे टायर्स की बात करता हूँ, यहाँ पर मैं जो बड़े जो इंफ्रा हैवी जो इक्विपमेंट्स होते हैं उनके टायर्स की मैं बात करूँ तो यहाँ पर सबसे लोवेस्ट कॉस्ट प्रोड्यूसर है बालकृष्ण इंडस्ट्रीज। ग्लोबली इसका आई थिंक 7% का मार्केट शेयर है। और साथ ही में यहाँ पर इंडिया, इंडिया में अगर बात करें तो इंडिया में इसकी मोनोपोली है। यहाँ पर कोई भी दूसरी कंपनी ऐसी नहीं है जो इस तरह के प्रोडक्ट मिक्स के साथ काम करती हो। तो आप देखिए यहाँ पर हायर लोज हमको बनते हुए देखने को मिल रहे हैं। स्टॉक 38% तक करेक्ट हुआ था, लेकिन अभी सिर्फ 16% 17% की करेक्शन बची है। और इसके बारे में भी मैंने लगातार चर्चा करी कि इसको आप बाय कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए इसको बाय कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और सिर्फ अभी तो 6-7% का मार्केट शेयर है। आप देखिए यहाँ पर कितना ज़्यादा अभी भी सेक्टर वाइज जो है अंडर पेनिट्रेशन है, तो यहाँ पर पेनिट्रेशन बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। मैनेजमेंट काफ़ी ज़बरदस्त है, और यहाँ पर डिमांड काफ़ी अच्छी है। और इन जब ये हम बात करें इनके पास क्या यहाँ पर मोट है, तो ये लोवेस्ट कॉस्ट प्रोड्यूसर है, यही इनका मोट है, तो यही इनकी मोनोपोली है। तो अभी भी 16% की करेक्शन पे है, लेकिन एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस है, तो आप इसको यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन हाँ, लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो इसमें भी आप धीरे धीरे SIP कर सकते हैं। हालांकि थोड़ा सा अभी price to earning multiple wise महंगा हो चुका है, इस लेवल पे काफ़ी अच्छा था ये, आई थिंक 23 के पी पे ये मिल रहा था, जो कि इसका 10 ईयर्स का मीडियन पी था। उस टाइम यहाँ पर अच्छी अपॉर्चुनिटी थी। अभी थोड़ा सा रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल नहीं है, लेकिन हाँ लॉन्ग टर्म के लिए आप इसमें SIP कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर बालाजी अमाइंस। हालांकि यहाँ पर मोनोपोली नहीं है, लेकिन ये डुओपोली है और एल्काइल अमाइंस भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी कंपनी है। लेकिन बालाजी अमाइंस की बात करें तो यहाँ पर ग्रोथ फैक्टर जो है, ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट काफ़ी अच्छे नजर आते हैं, क्योंकि इनका जो केपेक्स है वो काफ़ी अच्छा है केपेक्स, और साथ ही साथ जो इनका प्रोडक्ट मिक्स है वो काफ़ी अच्छा यहाँ पर नजर आ रहा है। और जो ग्रोथ है पिछले 3-4 क्वार्टर से आप देखें तो एल्काइल अमाइंस को ये बीट कर रहे हैं। और अभी भी यहाँ पर जो है एक कंसोलिडेशन में है, हमको देखने को मिल रहा है। नीचे अगर आप देखें वॉल्यूम, तो यहाँ पर एक इस कंसोलिडेशन में यहाँ पर वॉल्यूम जो है ये दर्शा रहा है कि यहाँ पर एक्यूमुलेशन हमको होता हुआ देखने को मिला है। तो ये भी काइंड ऑफ मोनोपोली है। क्यों मोनोपोली है? क्योंकि देखिए दोस्तों ये एक कार्बन जो है एक प्रोडक्ट बना रहे हैं, वो है यहाँ पर D M H C L, ठीक है, D M H C L I think यहाँ पर जो है इनका प्रोडक्ट। तो ये काम आएगा लिथियम आयन बैटरीज में, जो कि यहाँ पर कोई नहीं बना रहा है, दूसरी कंपनी एक लौती है सप्लायर है। तो यहाँ पर ये इलेक्ट्रिक व्हीकल की भी प्रॉक्सी हमको देखने को मिलती है। और साथ ही में D M C, D M C जो है इनका प्रोडक्ट वो भी एक मोनोपोली है। आई थिंक मैंने गलत नाम लिख दिया यहाँ पर, I think D M C product है इनका डाई, डाईमिथाइल कार्बोनेट, जो कि लिथियम आयन बैटरीज में काम आता है। तो यहाँ पर ये ओनली सप्लायर रहने वाले हैं। और कई प्रोडक्ट्स इनके ऐसे हैं जहाँ पर अच्छी खासी इनकी मार्केट शेयर इन्होंने कैप्चर किया हुआ है और ये प्रोडक्ट में इनकी मोनोपोली रहने वाली है। तो इस स्टॉक में भी आप बाइंग करने की सोच सकते हैं। अभी भी ऊपरी स्तरों से अगर मैं बात करूँ तो कितना करेक्शन पे मिल रहा है, अभी भी आपको 40% के आसपास करेक्शन पे मिल रहा है। हालांकि इसकी करेक्शन भी 50% तक हुई थी। और अच्छी बात यह है कि यहाँ पर ये 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर अब क्लोजिंग दे चुका है, तो यहाँ पर पॉजिटिविटी आती हुई देखने को मिल रही है। तो इसको भी आप बाय कर सकते हैं, Balaji Amines. Last but not the least Avenue Supermarts यानी कि डी मार्ट। तो रिटेल सेगमेंट में यहाँ पर दोस्तों मोनोपोली है, आपको पता ही है कि अगर हम ब्रिक एंड मोर्टार बिजनेस की बात करते हैं तो यहाँ पर इसको टक्कर देने वाला कोई नहीं है एवेन्यू सुपरमार्ट्स। अभी भी जो स्टॉक ये है, अभी देखिए लास्ट करेक्शन हुई थी 46% की, अभी ये करेक्शन 33% की रह गई है। हालांकि महंगा ज़रूर नज़र आता है ये अगर हम वैसे देखें, लेकिन अगर हम रनवे ऑफ ग्रोथ देखें तो ये बहुत लंबे टाइम तक का टिके रहने वाली कंपनी नज़र आती है। गजब का मैनेजमेंट है। प्रीमियम वैल्यूएशन इसको इसीलिए मिलते हैं क्योंकि यहाँ पर long term free cash flow generation की जो पॉसिबिलिटीज़ है वो बहुत अच्छी नज़र आती है। मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है, क्रेडिबल मैनेजमेंट है और यहाँ पर जो बिजनेस में है ये है रिटेल के बिजनेस में, वो एक बहुत ज़बरदस्त हाई ग्रोथ बिजनेस है इंडियन कॉन्टेक्स्ट में अगर बात करें तो इसको भी आप धीरे धीरे SIP कर सकते हैं। लमसम अभी मत लगाइए, लमसम यहाँ पर वेट हमको करना चाहिए।
तो यहाँ पर SIP कीजिए, धीरे धीरे लंबे समय का नजरिया रखिए। ऐसा नहीं है कि आपको एक साल में पैसा बनाना है, दो साल में पैसा बनाना है, क्योंकि अगर आप एक साथ लमसम लगा देंगे फिर अगर 10 15 20 परसेंट करेक्ट हो गया तब फिर आपके पास पैसा बचेगा नहीं एवरेज करने के लिए। इसलिए हमेशा SIP वे में जाइए ताकि आपकी जो एवरेज कॉस्ट है वो हमेशा डाउन ही रहे। तो ये है दोस्तों छः स्टॉक्स जो मोनोपोली हैं और आप इनको बाय कर सकते हैं for the long term SIP way में। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.